राधे कृष्णा दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को परिवर्तिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इसे पार्श्व एकादशी, वामन एकादशी, जयंती एकादशी भी कहा जाता है। इस दिन विष्णु भगवान के वामन अवतार की पूजा पाठ की जाती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन विष्णु जी योग निद्रा में भाद्रपद शुक्ल एकादशी को करवट बदलते हैं और इसी वजह से इसे परिवर्तिनी एकादशी कहा जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को परिवर्तिनी एकादशी के रूप में मनाया जाता है। इस साल दो हज़ार तेईस भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि पच्चीस सितंबर दो हज़ार तेईस को सुबह सात बजकर पचपन मिनट से शुरू होगी और छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेईस को सुबह पाँच बजे खत्म होगी। ऐसे में परिवर्तिनी एकादशी का व्रत छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेईस मंगलवार को रखा जाएगा। आइए जानते हैं परिवर्तिनी एकादशी का महत्व। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जो भक्त परिवर्तिनी एकादशी का व्रत रखते हैं उन्हें भगवान विष्णु सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। आपके द्वारा अनजाने में किए गए सभी पापों का नाश करते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। परिवर्तिनी एकादशी को सभी दुखों से मुक्ति मिलती है। भक्तों को वाजपेयी यज्ञ का फल प्राप्त होता है। आइए जानते हैं शुभ मुहूर्त। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी पच्चीस सितंबर दो हज़ार तेईस को सुबह सात बजकर पचपन मिनट से छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेईस को सुबह पाँच बजे तक। ऐसे में पारण समय होगा सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस बुधवार को सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक। आइए जानते हैं परिवर्तिनी एकादशी की पूजा विधि। सुबह उठकर स्नान आदि करें, मंदिर में विष्णु जी की मूर्ति स्थापित करें, गंगा जल से प्रतिमा साफ करें, घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें, विष्णु भगवान का गंगा जल से अभिषेक करें, विष्णु जी को फूल अर्पित करें, तुलसी दल अर्पित करें, प्रतिमा पर सिंदूर का टीका लगाए, पंचामृत अर्पित करें, भगवान विष्णु की आरती करें। अब विष्णु जी का पाठ करें और व्रत कथा सुने या पढ़े। अब उन्हें भोग लगाए। भोग में तुलसी का उपयोग जरूर करें और पारण समय में ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देकर व्रत का पारण करें। आइए जानते हैं परिवर्तिनी एकादशी की व्रत कथा। परिवर्तिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के वामन स्वरूप की पूजा का विधान है। भगवान विष्णु के वामन अवतार की पूजा करने से मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। कथा के अनुसार त्रेता युग में दैत्यराज बलि भगवान विष्णु का परम भक्त था। असुरों के राजा बलि ने देवताओं को युद्ध में पराजित कर दिया था और स्वर्ग अपने कब्जे में ले लिया था। समस्त देवी देवता उसके अत्याचारों से मुक्ति के लिए भगवान विष्णु जी के पास पहुंच गए। अब भगवान विष्णु जी ने देवताओं को बलि से डर से छुटकारा दिलाने का आश्वासन दे दिया और राजा बलि के समक्ष ब्राह्मण का रूप धरकर पहुंच गए। राजा बलि दान पुण्य करता रहता था। जब विष्णु जी ने बलि से तीन पग भूमि दान में मांगी तो उसने वामन देव को भूमि देने का वचन दिया। वामन देव ने अपना विकराल रूप धारण कर एक पग स्वर्ग नाप लिया, दूसरे से धरती, तीसरे कदम के लिए जब कोई जगह नहीं बची तो राजा बलि ने अपना सिर झुका दिया और बोले कि तीसरा कदम मेरे सिर पर रख दे। अब वामन देव राजा बलि की भक्ति और वचनबद्धता से बहुत प्रसन्न हुए। भगवान विष्णु के पांचवें अवतार वामन देव ने फल स्वरूप राजा बलि को पाताल लोक दे दिया। बलि ने विष्णु जी से कहा कि वह उनके साथ पाताल लोक में चलकर उसे उनकी सेवा का मौका दे। विष्णु जी ने कहा कि वह साल में चार माह पाताल लोक में उसके यहाँ निवास करें। इसके बाद वामन देव ने जैसे ही तीसरा पग बलि के सिर पर रखा, वो पाताल लोक चला गया। कहते हैं इस व्रत को करने से या इस व्रत की कथा को सुनने मात्र से दुर्भाग्य दूर रहता है। आप सभी को वामन एकादशी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। शुभम भवतु, कल्याणमोस्तु।